So hello guys welcome to our channel. आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं कि RAM क्या है और इसकी ज़रूरत हमें क्यों पड़ती है। सो गाइस RAM को शॉर्ट में random access memory कहते हैं। RAM कंप्यूटिंग के सबसे fundamental elements में से एक है। RAM एक सुपर-फास्ट और temporary डेटा स्टोरेज स्पेस है, जिसे कंप्यूटर को अभी या अगले कुछ moments में एक्सेस करने की ज़रूरत होती है। किसी भी डिवाइस में RAM, चाहे किसी हैंडहेल्ड डिवाइस में या एक PC और लैपटॉप में, हार्डवेयर का एक टुकड़ा है जहां प्रोसेसर के इंस्टेंट एक्सेस के लिए करंट एप्लीकेशन का डेटा रखा जाता है। ये डिवाइसेस के लिए मेन मेमोरी के रूप में वर्क करता है और ये किसी हार्ड डिस्क, एसएसडी या ऑप्टिकल ड्राइव के कंपैरिजन में बहुत ही फास्ट होता है। RAM एक जनरल पर्पस वाली मेमोरी है जो आमतौर पर किसी प्रोग्राम में यूज़र के डेटा को स्टोर करती है। RAM मेमोरी को वॉलेटाइल कह सकते हैं क्योंकि ये पावर की एब्सेंस में डेटा को रिटेन नहीं कर सकती है, तो पावर के हटाने के बाद डेटा लॉस्ट हो जाता है। मोस्ट माइक्रो कंट्रोलर्स में कुछ अमाउंट में इंटरनल RAM होती है। तो मोस्टली आपने डेस्कटॉप, लैपटॉप्स और यहाँ तक कि स्मार्टफोन और टैबलेट्स में देखा होगा कि चार जी बी RAM, आठ जी बी RAM, सोलह जी बी RAM, बत्तीस जी बी RAM, किसी किसी में लोग चौंसठ जी बी RAM भी लगा लेते हैं। तो आइए जानते हैं कि RAM का पर्पस क्या होता है। एक डिवाइस का परफॉर्मेंस ना केवल उसके प्रोसेसर पर डिपेंडेंट होता है, बल्कि उसकी मेमोरी या RAM के अमाउंट पर भी डिपेंडेंट होता है। अगर कोई यूज़र अपने डिवाइस पर कई एप्लीकेशन खोलता है तो उसकी करंट स्टेट RAM पर लॉगिन होती है, जो किसी दूसरे ऐप पर काम ख़त्म करने के बाद यूज़र को प्रेजेंट स्टेट में ऐप तक पहुंचने में मदद करता है। ज़्यादा RAM इंश्योर करता है ज़्यादा डेटा और ज़्यादा मल्टीपल ऐप्स को रन करने में मेमोरी में, जिससे यूज़र को एक सीमलेस यूज़र एक्सपीरियंस मिल सके। तो सम अप करते हैं सिंपल वर्ड्स में कि RAM है क्या। RAM को random access memory कहते हैं, जो अपने वर्ड्स पर स्टैंड भी करता है। RAM एक वॉलेटाइल मेमोरी का एक रूप है, जिसका मतलब यह है कि केवल डेटा तब तक रखा जाता है या स्टोर किया जाता है जब तक कि उसे पावर प्रोवाइड कराई जाती है। और जब आप PC बंद करते हैं तो सब कुछ इरेज कर दिया जाता है, या कहें तो इसमें डेटा परमानेंटली स्टोर नहीं होता है। RAM मेमोरी को गीगाबाइट्स में मेजर किया जाता है। तो I hope कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।